नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने एक बड़ी महत्वपूर्ण चर्चा लेकर आए हैं, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि पाकिस्तान की सिचुएशन किस तरीके से बदलती जा रही है। पाकिस्तान में इमरान खान को अरेस्ट किया गया है। बड़ी ही गंभीर और महत्वपूर्ण सूचना है पाकिस्तान के बारे में। इस बात की चर्चा करने के लिए आए हैं हम सूद साहब के साथ, फॉर्मर रो के अधिकारी रहे हैं और इस बारे में बड़ी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको देंगे। सूद साहब, आपका स्वागत है।
जी नमस्कार।
सूद साहब, ये जो सिचुएशन बनी है, Imran Khan former prime minister Pakistan, उनको अरेस्ट किया गया है। पाकिस्तान में ऐसी घटनाएँ घटती रहती हैं, लेकिन इस घटना का महत्व क्या है?
देखिए, इमरान खान का जो अरेस्ट है वो कोर्ट में जा रहे थे इस्लामाबाद में, और कोर्ट के बाहर उनको अरेस्ट कर लिया। इस अरेस्ट किया पाकिस्तानी रेंजर्स ने, यानी कि आर्मी का इसके ऊपर ऑर्डर है।
जी।
और इमरान खान को जो अरेस्ट किया है, इससे पूरी तैयारी हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर, यानी कि घंटी बज चुकी है सिविल वॉर की।
जी।
पाकिस्तान के अंदर सिविल वॉर इमिनेंट है, उसको कोई रोक नहीं सकता। देखिए, ऐसा है, इमरान खान को जो अरेस्ट किया है, जो मर्जी उनके ऊपर चार्जेस लगाए हों, उनके ऊपर काफ़ी केसेस फाइल किए हुए हैं। और क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो होता है, जब तक आप पावर में हैं ठीक है, पावर से आपको आर्मी जब बाहर निकालती है तो आपके ऊपर केसेस फाइल करती है। लेकिन इमरान खान के जो अरेस्ट है उसका मेन रीज़न है जो उनकी स्टेटमेंट आई बिलावल भुट्टो के बारे में। बिलावल भुट्टो इंडिया के अंदर आए और जब इंडिया में आए उनको पाकिस्तान की आर्मी ने भेजा था, उसके बगैर तो वो निकल नहीं सकते अपनी कंट्री से। और जब वो इंडिया के अंदर आए तो विद बैंग, यानी कि बम का धमाका करके आए थे। 20 अप्रैल को उन्होंने कहा कि मैं इंडिया जा रहा हूँ। जैसे ही उनकी अनाउंसमेंट हुई, पुंछ के अंदर एक अटैक हुआ जिसके अंदर पाँच इंडियन आर्मी के लोग मारे गए। तो सबको समझ में आ गया कि बिलावल भुट्टो का एजेंडा क्या है। वो बेसिकली यहाँ पे इंडिया के अंदर डिस्टर्बेंसेस क्रिएट करने आए। और जब इंडिया के अंदर वो आए, जयशंकर ने उनको रिसीव किया, बड़े कर्टियस तरीके से रिसीव किया, लेकिन उनको उन्होंने अपने साथ फ़ोटो खिंचाई, नमस्ते किया, बिलावल भुट्टो ने भी नमस्ते किया जैसे कर्टसी होती है। उसके बाद उन्होंने इशारा किया बिलावल भुट्टो को कि मीटिंग में जाने का, और बिलावल भुट्टो चले गए। इसका पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ और इसका क्रिटिसिज्म किया इवन इमरान खान ने। उन्होंने कहा बिलावल भुट्टो जो इंडिया की एससीओ मीटिंग में गए, उसकी वजह से पाकिस्तान को पूरे वर्ल्ड के सामने शर्मिंदा कर दिया, पाकिस्तान ने पाकिस्तान को, और पूरी इंसल्ट कर दी वर्ल्ड के सामने पाकिस्तान की और पाकिस्तान के लोगों की। उसके बाद बिलावल भुट्टो जिस तरीके से एससीओ की मीटिंग के अंदर उन्होंने इश्यूज रेस किए, कश्मीर का इशू उठाया और बाद में उन्होंने जी ट्वेंटी का भी इशू उठाया, तो इसके ऊपर जयशंकर ने उनको बहुत लताड़ा। वो कहते हैं धोबी घाट, एक धोबी घाट होता है, यानी धोबी पछाड़ होता है जिसे पटक पटक के आदमी को मारा जाता है। इसी तरीके से जयशंकर ने बिलावल भुट्टो को धोबी घाट से मारा, यानी कि उछाल उछाल के मारा। उन्होंने कहा जो बिलावल भुट्टो हैं उन्होंने एससीओ के ऊपर कोई बात नहीं की, उन्होंने सिर्फ बात की जी ट्वेंटी की, जिससे उनका कोई लेना देना नहीं है। कश्मीर की बात की, कश्मीर उनका कोई इशू नहीं है। अगर हम दोनों कंट्री के बीच में कोई इशू है वो है पीओके का। और साथ में उन्होंने जिस तरीके से कहा कि ये एक स्पीकर है या स्पोक्स पर्सन है टेरर इंडस्ट्री के, उससे पाकिस्तान के अंदर बिलावल भुट्टो के जाने के बाद परछत्ते उड़ा दिए वहाँ के लोगों ने, वहाँ के मीडिया ने कि इनको क्या ज़रूरत थी जाने की। लेकिन बिलावल भुट्टो को चाहिए था कि जब इंडिया में एस मीटिंग अटेंड करने आए, मीटिंग अटेंड करते, मीटिंग अटेंड करके पाकिस्तान वापस चले जाते, उससे हो सकता था कि फ्यूचर के अंदर दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस कुछ नॉर्मल होते, फ़ायदा पाकिस्तान को था, इंडिया को नहीं था। इंडिया पाकिस्तान के पीछे नहीं बैठा हुआ कि आप हमके साथ रिलेशन इंप्रूव करो, ट्रेड करो। पाकिस्तान का डिसीजन नहीं करता तो पाकिस्तान को फ़ायदा, इकनॉमी पाकिस्तान की बर्बाद हो रही है, इंडिया की इकनॉमी स्ट्रांग है, इंडिया की रेपुटेशन ख़राब है, ठीक है। और जिस तरीके से जो रेपुटेशन ख़राब है वो पाकिस्तान की ख़राब है, इकनॉमी पाकिस्तान की ख़राब है। और इमरान खान को अरेस्ट करके उन्होंने एक बिगुल बजा दिया पाकिस्तान के अंदर, सिविल वॉर की तैयारी हो गई है पाकिस्तान में, मैं पूरी तरह इस चीज़ को कह रहा हूँ।
सूद साहब, ये जो सिचुएशन पैदा हुई है, ये क्या सिर्फ बिलावल भुट्टो की जो भारत में बेइज्जती हुई है इसी वजह से पैदा हुई है?
ये जो अरेस्ट किया गया उनको, वो अरेस्ट किया गया इमरान खान को कि जो उन्होंने बिलावल भुट्टो को क्रिटिसाइज़ किया था।
जी।
बिलावल भुट्टो को क्रिटिसाइज़ करने का मतलब है कि इमरान खान ने क्रिटिसाइज़ किया है पाकिस्तान की आर्मी को, क्योंकि बिलावल भुट्टो उनकी मर्ज़ी से आए थे, उनके एजेंडे पे आए थे। क्योंकि ये क्लियर हो गया था जब बिलावल भुट्टो आए तो पाकिस्तान ने इंडिया के ऊपर एक टेररिस्ट अटैक किया पुंछ के अंदर, उसी दिन किया जब इन्होंने अपना इनविटेशन एक्सेप्ट किया था।
जी।
तो जो इमरान खान का अरेस्ट है वो इसी से कनेक्टेड है और इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर बहुत बेइज्जती हो रही है भुट्टो की। पहले तो बेइज्जती थी, लेकिन उसके बाद जब इमरान खान की स्टेटमेंट आई तो पूरे तरीके से पाकिस्तान के लोगों ने इनकी वाट लगा दी, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर की और पाकिस्तान की आर्मी की और शहबाज शरीफ की।
सूद साहब, ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के पास सिविल वार से बचने का कोई रास्ता तो नजर नहीं आ रहा है। आपको क्या लगता है कि अगर पाकिस्तान सिविल वार से बर्बाद हो जाता है तो भारत को उसमें किस नजरिए से देखना चाहिए?
नहीं देखिए, हमारा नेबर है, हम बहुत ज़्यादा कंसर्न होंगे।
जी।
बात तो यही चलती है कि नेबर अगर परेशान है तो हम भी कंसर्न हैं। लेकिन ये जो सिविल वार होगा पाकिस्तान के अंदर, इससे क्या हो सकता है, इंडिया के अंदर लोगों का आना शुरू हो जाए, जिसके ऊपर पूरी तरीके से गवर्नमेंट को तैयार होना पड़ेगा। लेकिन दूसरी तरफ गवर्नमेंट को तैयार रखना पड़ेगा अपनी एजेंसीज को कि पाकिस्तान के अंदर सिविल वार होकर पाकिस्तान टूटने जा रहा है तो जल्दी से जल्दी पीओके के ऊपर कब्जा कर लें, गिलगित बाल्टिस्तान पे कब्जा कर लें। और मुझे लगता है पूरा वर्ल्ड इस टाइम पे इंडिया को सपोर्ट करेगा अगर इंडिया कब्जा करेगा पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान पे। सिर्फ चाइना ऐसी कंट्री होगी जो पाकिस्तान के सपोर्ट में आएगी या उससे कंसर्न होगी। लेकिन जब पूरा वर्ल्ड यूएस और बाकी कंट्रीज इंडिया को सपोर्ट करेगी तो चाइना सिर्फ स्पेक्टेटर रहेगा, कुछ कर नहीं पाएगा। चाइना की हिम्मत नहीं है इंडिया पे अटैक करने की। पहले हम हमारा बॉर्डर पे स्टैंड ऑफ चल रहा है और चाइना उससे भी डिस्टर्ब है। और चाइना भी किसी के, देखिए किसी का जब झगड़ा होता है दूसरी कंट्री अपनी उंगली नहीं जलाती उसके अंदर, तमाशा देखती है या बाहर से कुछ सजेशन देती है।
जी।
और यही सजेशन चाइना दे जरूर सकता है, लेकिन कर कुछ नहीं सकता, ना अपनी आर्मी भेज सकता है ना पीएलए भेज सकता है। अगर चाइना ने इंटरफेयर करने की कोशिश की पाकिस्तान के अंदर तो यूएस या उसके फोर्सेस भी यहाँ पे आ जाएंगे। और दूसरी तरफ इंडिया पूरे तरीके से कैपेबल है टू वार टू फ्रंट के वार के लिए, चाइना और पाकिस्तान को इकट्ठा लड़ने के लिए। लड़ने हमारी पूरी तैयारी है इस चक्कर में।
और पाकिस्तान का टूटना मुझे लगता है पूरा तय हो चुका है और हमें वेट करनी चाहिए कब पाकिस्तान टूटे और कब हम गिलगित बाल्टिस्तान को अपने कब्ज़े में लें। पाकिस्तान के अंदर अगर सिविल वार होगा तो पाकिस्तान के जो लोग सबसे पहले इंडिया में आएंगे, इंडिया से मदद मांगे, वो वो होंगे पीओके के लोग, क्योंकि वो पाकिस्तान से परेशान हो चुके हैं।
सूद साहब, जो इमरान खान है काफ़ी समय से पाकिस्तान में चुनाव की डिमांड कर रहे थे। लोकतांत्रिक प्रक्रिया में लोकतांत्रिक दलों का यही काम होता है कि वो चुनाव के लिए डिमांड करें। उनकी इस डिमांड से पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान की आर्मी दोनों ही परेशान थे। वो देख रहे थे कि इमरान खान लगातार लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं चुनाव के लिए, लोकतांत्रिक प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करने के लिए, और इमरान खान की पार्टी लगातार कोर्टों के माध्यम से उनकी सरकार को परेशान कर रही थी कि चुनाव को समय पर कराया जाए। इसीलिए उन्होंने इस्तीफा भी दिया और उस इस्तीफे के बावजूद भी चुनाव नहीं कराए जा रहे थे। तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए कोई व्यक्ति जब प्रयासरत है तो उस व्यक्ति को अरेस्ट कर लेना ये कहीं ना कहीं गलत दिशा है।
देखिए, पाकिस्तान कोई एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, नाम की डेमोक्रेसी है।
जी।
पाकिस्तान के अंदर जो भी गवर्नमेंट होती है उसको आर्मी के सपोर्ट है तो गवर्नमेंट बैठ सकता है। इमरान खान से पहले जब नवाज़ शरीफ थे तो उनकी गवर्नमेंट को हटाया किसने? पाकिस्तान की आर्मी ने। और जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी तो उनको सपोर्ट दी पाकिस्तान की आर्मी ने और हटाया भी पाकिस्तान की आर्मी ने और शहबाज शरीफ को भी उन्होंने बिठाया। लेकिन दूसरी बात है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से इमरान खान डिमांड कर रहे हैं इलेक्शन की, अगर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हो जाए तो इमरान खान को फुल मेजोरिटी मिल जाएगी, क्योंकि इमरान खान इस टाइम पे बहुत पॉपुलर है पाकिस्तान में। पॉपुलर इसलिए नहीं है कि उन्होंने बहुत काम किया है, पॉपुलर इसलिए है कि वो टारगेट कर रहे हैं शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट जो टोटल फेल हो चुकी है, कोलैप्स हो चुकी है, कंट्रोल है नहीं उसका पाकिस्तान के अंदर, ना वहाँ पे इकोनॉमी पे कंट्रोल है, ना उनका पावर पे कंट्रोल है, ना वहाँ पे बिजली है, ना पानी है, ना वहाँ पे पेट्रोल है। और इसीलिए पाकिस्तान के लोग इस टाइम पे फेवर करेंगे इमरान खान को। और पाकिस्तान की आर्मी कभी भी नहीं चाहेगी कि कोई ऐसा आदमी पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बने जो जिसकी इंडिपेंडेंट थिंकिंग हो थिंकिंग हो और जो अपने हिसाब से पाकिस्तान को चलाना चाहे, क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी करप्ट है, इनकम्पिटेंट है, लड़ाई वो कर नहीं सकती, सिर्फ अपने लोगों पे गोलियां चला सकती है और उसके बाद अपने लोगों को अरेस्ट कर सकती है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट या पाकिस्तान की आर्मी वही पाकिस्तान की आर्मी है जिसने बिलावल भुट्टो को जुडिशियल मर्डर किया था, बेनज़ीर भुट्टो का मर्डर कराया। पाकिस्तान के अंदर कम से कम तीस पॉलिटिशियन हैं जिनका पाकिस्तान की आर्मी ने मर्डर कराया पाकिस्तान के अंदर रह करके, तो वो पावर छोड़ना नहीं चाहती। और इसीलिए इमरान खान की जो डिमांड है उसके ऊपर पाकिस्तान की आर्मी डिस्टर्ब्ड है, शहबाज शरीफ डिस्टर्ब्ड है और इसीलिए उनको अरेस्ट किया गया। और साथ में जिस तरीके से इमरान खान ने बिलावल भुट्टो को क्रिटिसाइज़ किया और पाकिस्तान के अंदर हाहाकार मच गया इस इशू के ऊपर कि उनको इंडिया जाने की क्या ज़रूरत थी, अगर जाना था तो तरीके से जाते, या तो रिलेशन इम्प्रूव करने जाते। इंडिया में आके ना तो रिलेशन इम्प्रूव कर पाए, ना इंडिया का कुछ बिगाड़ पाए, बल्कि अपना पूरा सत्यानाश करके वापस चले गए बिलावल भुट्टो और पाक सत्यानाश करके चले गए पाकिस्तान का।
सूद साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बड़ी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी। साथियों, गंभीर विषय है, महत्वपूर्ण विषय है भारत के लिए खास तौर से। पाकिस्तान में सिविल वार जैसे ही शुरू होगी, भारत उसके खतरों से दूर नहीं रह पाएगा। भारत को अपने आप को ही नहीं संभालना है, पाकिस्तान के टूटे हुए उन टुकड़ों को भी संभालना है जो भारत के आसपास लगते हैं। उन सभी टुकड़ों को संभालते हुए अपने देश को भी संभालना है और जो अलग अलग मोर्चों पर भारत को लड़ाई लड़नी पड़ सकती है उसके लिए भी भारत आज तैयार है। और जो भी घटनाएं घटेंगी ये भारत की वजह से नहीं, ये पाकिस्तान की, उसके हुक्मरानों की अपनी फ्रस्ट्रेशन की वजह से होंगी। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार।